एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह, और आज आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Grammar के Exercise 62 के सॉल्यूशन को लेकर के, जिसमें करना है आपको put the following sentences into the passive voice. Passive voice में इसको चेंज करना है। ये Exercise 62 है। इससे पहले मैंने और वीडियोज़ बना दिए हैं, 61 के वीडियो अभी आपको ऊपर नज़र आ जाएंगे आई बटन में। और एक ज़रूरी बात और आ, कि मैंने ना वॉइस को एकदम शुरू से, ये सॉल्यूशन वीडियो है, इसमें मैं सीधा सॉल्यूशन बताऊंगा, है ना, लेकिन इसको डिटेल में और हल्का हिंट दूंगा। बाकी डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो लिंक उसका ऊपर आई बटन में नज़र आ रहा होगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आप ढूंढ सकते हैं कि आ, मैंने उसमें बताया हुआ वॉइस के पांच वीडियोज़ बना के स्टेप बाय स्टेप। पहला वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बाद वाले आ, जैसे ये आज आप जो बनाने जा रहे हैं ये सब ये सब इम्परेटिव सेंटेंसेज है ना, ये सब इम्परेटिव सेंटेंसेज है। तो इम्परेटिव सेंटेंस का अलग तो हमारे थंबनेल पे ही आपको दिख जाएगा कि वो जो है आ, कैसे जो है हम आ, कौन से इम्परेटिव सेंटेंस का कैसे बनेगा, किसका है, वो सब उसमें लिखा हुआ है। और उसका ना वो आई बटन में आपको जो है वो लिंक मिलेगा ग्रामर टॉपिक्स इन इंग्लिश, उसमें भी दिया हुआ आपको इस वीडियो के लास्ट में भी वो आएगा। चलिए तो शुरू करते हैं। ये इम्परेटिव है, इम्परेटिव की पहचान क्या है मैंने उसमें बताया हुआ है। वो हमेशा we one से या don't never से, है ना, या फिर प्लीज़ काइंडली से शुरू होगा। और लेकिन आज जो है <clears throat> यहाँ पर जो हम लोग देखेंगे वो आपको प्लीज़ काइंडली वाला अभी नहीं है, इसमें केवल आदेश का बोध होने वाला है। और ऐसा जब रहे जिसमें ऑर्डर का पता चले, है ना, उसमें हम क्या करते हैं तो देखिए बड़ा आसान है, लेट अपने मन से लिखते हैं। फिर उसके बाद क्या करते हैं, इसका जो ऑब्जेक्ट है जैसे do what तो दिस, ये जो ऑब्जेक्ट है उसको रख देते हैं। और फिर अपने मन से जैसे लेट लगाए थे वैसे फिर बी लगा करके और फिर जो वर्ब है उसका जैसे डू है तो उसका let the let this be done at once. यहाँ पर एक मिस्टेक हो गया हुआ है, है ना, वो मैं बता दूं आपको मिस्टेक क्या है। Let this be और यहाँ पर हो जाएगा डन, है ना, ये मिसप्रिंट है, मिसिंग हो गया है। मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, इसको करेक्शन करवा दूंगा, ठीक है। तो do this at once, तो क्या हो जाएगा, let this be done at once. तो लेट लगाना है और बी लगाना है। लेट लगा के बाद वाला को पहले ले आना है ऑब्जेक्ट को, और बी के बाद जो है भीतरी रख देना, जो बच जाए जैसे एट वंस उसको लास्ट में रख दीजिए। ओपन द डोर, वही नियम से let the door be open. Inform the police, let the police be informed. बढ़ेंगे आगे, switch off the light, let the light be switched off. फिर है inform him of the accident, let him be informed of the accidents. Post the letters, let the letters be posted. ठीक है, सब में वही देख रहे हैं, लेट है, बाद वाला ऑब्जेक्ट शुरू में आ गया, फिर बी लगा करके इस वर्ब का भीतरी कर दिए। Don't close the gate, अब ये बताया था डोंट या we one से शुरू होगा। अब इसमें ध्यान रखेंगे डोंट वाले में जो है क्या करेंगे, तो सब कुछ वही रहेगा, लेट लगा देंगे, बाद वाला द गेट ले आएंगे, बी लगाएंगे, लेकिन उस बी से पहले नॉट लगा देंगे। डोंट में कहा तो डोंट हट जाएगा, नॉट यहाँ लगा देंगे और तब बी लगा के जैसे भी थ्री लगाते थे वैसे ही हो जाएगा। यानी आपने देख लिया, let the gate not be close. अब आ जाइए <clears throat> नेवर चीट योर फ्रेंड्स, क्या हो गया, your friend should never be cheated और let your friends never be cheated. अब इसमें दो बातें, <clears throat> अपने दोस्त को धोखा मत दो, ये क्या है, तो देखिए जो भी वी वन से ये मैंने बताया या डोंट नेवर से जो शुरू होगा इंपरेटिव सेंटेंस डोंट या नेवर से, उससे क्या पता चलेगा, उससे दो चीज़ का पता चलेगा, ठीक है। एक तो पता चले <clears throat> चलेगा आपको ऑर्डर का, ठीक है, या उसी ऑर्डर को आप कमांड कह लीजिए, और दूसरा पले पता चलेगा एडवाइस का, उसी को कह लीजिए आप सजेशन का पता चलेगा। तो ऊपर जितने भी आपने बनाए वो सबसे ऑर्डर का पता चल रहा था, कमांड का पता चल रहा था। यदि सजेशन का पता चले तो फिर हम क्या करेंगे, तब ये आसान है, ऑब्जेक्ट को पहले रख देंगे, फिर अपने मन से शुड बी लगाएंगे, नेवर या नॉट आ गया तो बीच में लगा दी, और जो ये वर्ब है यहाँ पर है ना चीट, तो उसका भी थ्री लिख देंगे। अब यहाँ आप देख रहे होंगे दो दो आंसर क्यों देख रहे होंगे, क्योंकि अपने दोस्त को आ, कभी धोखा मत दो, इससे कह सकते हैं तो एक तरह से ऑर्डर का भी बोध हो रहा है और एक कहिए तो सलाह का भी, एडवाइस का भी, सजेशन का भी दो, धोखा मत दो, तो इसलिए मैंने दोनों बना दिया। एग्जाम में आपको कोई एक ही रहेंगे, दोनों कभी साथ में नहीं रहेंगे। फिर अगला भी वैसा है, don't touch the wire, let the wire not be touched, या फिर the wire should not be touch. भाई तार नहीं सुना, ये सलाह भी तो दे सकते हैं, ऑर्डर भी दे सकते हैं। Read this book be done, this book should be read. अब किताब पढ़ना तो मेरे ख्याल सजेशन में ही आएगा, राय में ही आएगा, इसलिए मैंने शुड भी लगा दिया। बाकी आप लेट दिस बुक भी रेड करके भी पढ़ सकते हैं, बना सकते हैं। हेल्प योर फ्रेंड्स, ये तो एकदम प्योर राय है, your friends should be helped. बढ़ेंगे आगे और अगला है डोंट चीट एनीबडी, <clears throat> क्या हो जाएगा इसका, तो anybody should not be cheated, है ना, ये सलाह ही ज़्यादा है या फिर हाँ तो सलाह ही मतलब रखेंगे, हाँ, लेकिन एनीबडी और नॉट जो लगाया डोंट वाला, एनीबडी और नॉट मिला करके नो बडी भी हो जाता है, तब हमको नॉट नहीं लगाना है, नो बडी शुड बी चीटेड यह भी हो सकता है। Take medicine in time, medicine should be taken in time. Give him a warning, let a, अब यहाँ दो तरीका इसलिए नहीं है, ये तो वार्निंग दे दो, ये तो हर हाल में जो है वो आपको ऑर्डर या कमांड दिया, लेकिन ये बना क्यों है दो जैसा, तो जैसा आप जानते हैं लेट, फिर ऑब्जेक्ट लगा दिया हिम, फिर बी लगा दिया, फिर भी थ्री, और ये वार्निंग है एक्स्ट्रा में रख दिए। लेकिन नहीं, यहाँ दो दो ऑब्जेक्ट है, यहाँ आप हिम भी ऑब्जेक्ट है, ए वार्निंग भी है। तो हमने नॉर्मल बनाया, पहले वाला को लगा करके, पहला हिम है उसको लगा करके, लेकिन दूसरे तरीके से ही बन सकता है। लेट अ वार्निंग है ना बी गिवन, हाँ, लेकिन ध्यान में रखना है कि जब हिम हर देम लगाएंगे तो उसके पहले हमें टू अलग से लगाना पड़ेगा, इसलिए पहला तरीका बेटर है, बाकी दोनों में से आप किसी से भी बना सकते हैं। अगले में भी वैसा ही है, let him let him sorry give him a chance to sorry mend himself, वही हो जाएगा let him be given a chance to mend himself, या फिर और let a chance be given to to him to mend himself. Help the poor, गरीबों की मदद करिए तो सलाह ही है, इसलिए the poor should be help. Send for the doctor, the doctor should be sent for, सलाह भी हो सकता है, हालांकि इसको ऑर्डर में भी ले सकते हैं। हेल्प द पुअर स्टूडेंट्स, क्या हो जाएगा, the poor student should be help. Bring a glass of water, क्या हो जाएगा, let a glass of water be brought, यहाँ तो पानी लाना ऑर्डर का काम है। फीड द पुअर, ये बिल्कुल सलाह का काम है, the poor should be fed, feed का भी थ्री फेड होता है। अगला है पे दैट बिल टुडे, ये तो ऑर्डर ही लगता है, बाकी सलाह में भी आप बना सकते हैं। Let that bill be paid today. Honour the brave, ये केवल सलाह की बात है, the brave should be honoured. Respect your elders, अपने बड़ों का सम्मान करो, केवल ये जो है सलाह हो सकता है, इसलिए your elder should be respected. बढ़ेंगे आगे ट्वेंटी फोर की और ट्वेंटी फोर में कहता है काइंडली, हाँ अब आ गया प्लीज़ काइंडली वाला जो मैं कह रहा था, अभी शुरू में नहीं आएंगे। तो तीन चीज़ से शुरू होती है, we one से यानी वर्ब के पहले रूप से, या फिर डोंट नेवर से, तो उनसे तो ऑर्डर या सलाह आता है, लेकिन जो काइंडली या प्लीज़ से शुरू होंगे या लास्ट में ही प्लीज़ काइंडली हो, उससे जो है वो केवल रिक्वेस्ट का बोध होता है और उसका सिर्फ एक रटा रटाया विद्या है, बिल्कुल आसान है। जैसे काइंडली गिव योर मनी, कुछ नहीं करना, ये आपको रट लेना है, यू आर रिक्वेस्टेड टू, इतना रट लेना है, और काइंडली या प्लीज़ रहे उसको हटा देना है और बाकी को सेम टू सेम लिख देना है। गिव मी मनी, तो यहाँ देखिए give me money. Kindly help me, वही है you are requested to, kindly को हमने हटा दिया तो हेल्प मी बचा, उसको रख दिया। Please take your seat, you are requested to take your seat. Please go out, you are requested to go out. बढ़ेंगे आगे, please do me a favour, please वाले में सब में वही लगेगा, you are requested to do me a favour. Please sit down, you are requested to sit down. Give me your pen please, जो मैं कह रहा था प्लीज़ काइंडली लास्ट में भी आ सकता है, नियम वही रहेगा, you are requested to give me your pen. हाँ अब यहाँ से फिर चेंज हो गया, लेट लग के बनने वाला है, पहले ही से लेट लगा हुआ है, है ना, तो उसमें कैसे करेंगे, देखिए let him do the work, क्या हो जाएगा, लेट लगाया, लेट वाले में ऐसे भी ऑर्डर कमांड में लगाते थे और वो जो ऑब्जेक्ट है उसको पहले रख दिया, फिर वैसे ही बी लगा करके और जो वर्ब है, है ना, वो उसका भी थ्री लिख दिया। हाँ लेकिन इसमें जो ये लेट के बाद वाला जो रहेगा सब्जेक्ट, इसको ऑब्जेक्ट बनाएंगे बाय हिम, ठीक है। अगले में भी आप वैसे ही देख लीजिए, let us complete our work, let our work पहले रख दिया, बी लगा के बी थ्री लगा दिया। अब इसमें क्या है कि बाई अस, तो आप बाई अस लगा भी सकते हैं, नहीं भी मालूम ही है। और हाँ लेटस वाले में, और में नहीं, let them, let him, let हम, हर वाले में नहीं, लेटस वाले में ऐसा भी बन सकता है कि it is suggested that we should, है ना, और बाकी जो है आपको, है ना, जो यहाँ पर कंप्लीट आवर वर्क है उसको सेम टू सेम रख देंगे। Let him write a letter, let a letter be written by him.
पढ़ेंगे thirty four let us start the game तो let the game be started. वैसे it is suggested that we should start the game भी चल सकता है, लेकिन वो उसमें कंपलसरी होता है जब ऑब्जेक्ट नहीं हो। Let us work, अब इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं, इसमें हर हाल में एक ही होगा, it is suggested that we should, और जो बच गया है let us के अलावा वर्क, तो वर्क रख देंगे। Let us dance वैसे ही करेंगे, it is suggested that we should, और डांस केवल डांस बचा तो डांस रख दिए। Let them proceed, it is, अब कहेंगे इसमें भी, क्योंकि इसमें भी ऑब्जेक्ट नहीं है तो फिर it is suggested that वहाँ वी शुड जो होता था उसकी जगह देम है तो दे शुड हो जाएगा, दे शुड प्रोसीड. आगे बढ़ेंगे, अब थर्टी एट से यहाँ से बिल्कुल फिर से बदल गया एक बार। क्यों बदला? क्योंकि यहाँ देखेंगे कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है और ऑर्डर कमांड है, फिर तो आपको डायरेक्ट लिख देना होगा, तब वो लेट लगा के बी और बी थ्री ऐसा नहीं हो सकता इसमें, क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं है। जैसे गो वाट, ऑब्जेक्ट कैसे पता चलता है? वाट से या हुम से कोई जवाब आपको यहाँ नहीं मिलने वाला है, वेयर से मिलेगा, वेयर वाला तो ऑब्जेक्ट होता नहीं। तो गो देयर का सीधा कर देना, यू आर ऑर्डर्ड या कमांडेड टू, ये आसान है। और जब ऑब्जेक्ट नहीं हो, यू आर ऑर्डर्ड या कमांडेड टू में से कोई एक लगा दीजिए और go there same to same उतार दीजिए। Bring a glass of water, यहाँ पर तो ऑब्जेक्ट है इसलिए हो जाएगा let a glass of water be brought. Stand up, यहाँ कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो फिर वही यू आर ऑर्डर्ड या आप कमांडेड लिख दीजिए टू और फिर स्टैंड अप है उसको पूरा लिख दीजिए। डू, यहाँ कुछ नहीं है, केवल यही है, ऑब्जेक्ट का तो सवाल ही नहीं, इसलिए यू आर ऑर्डर्ड टू और जो डू बचा उसको लिख देंगे। बढ़ेंगे आगे, ट्राई टू हैव सक्सेस, तो यहाँ पर जो है वो ऑब्जेक्ट है, तो फिर हम सलाह की बात होती है कि भाई सफलता के लिए प्रयास कीजिए, तो यू आर एडवाइज्ड या suggested to try to have success. Work hard, कोई ऑब्जेक्ट नहीं इसलिए यू आर एडवाइज्ड, हाँ यहाँ तो ऑर्डर्ड हो नहीं सकता, मेहनत करो ये तो सलाह ही हो सकता है, यू आर एडवाइज्ड या suggested to work hard. Look before you leap, है ना, कूदने से पहले देखो, ये भी सलाह है, इसलिए you are advised to look before you leap. Come tomorrow, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है इसलिए यही लगेगा, यू आर एडवाइज्ड, यहाँ पर ऑर्डर्ड भी लग सकता है, कल आओ, ये सलाह भी दे सकते हैं, ऑर्डर भी दे सकते हैं, तो इसलिए एडवाइस लगाइए, ऑर्डर लगाइए, कमांडेड लगाइए, सजेस्टेड लगाइए, कुछ भी। टू कम टुमारो। बढ़ेंगे आगे फोर्टी सिक्स की ओर। फोर्टी सिक्स में कहता है do it before three P M, you are order to, या वैसे ये भी हो सकता है let it be done by done before three P M, ये भी हो सकता है। फिर से मैं बोल दूँ लेट, ठीक है, क्या आ जाएगा लेट इट और फिर बी और डन, और जो बच गया वो भी रख देंगे बिफोर, जो भी है बिफोर, है ना, थ्री पी एम, ऐसे भी बना सकते थे, लेकिन मैंने नॉर्मल बनाया, you are order to do it before three P M. Learn these by heart, है ना, ये तो सलाह ही है कि इसे बाय हार्ट करना मतलब याद करना, इन इन शब्दों को कंठस्थ कर लो, अच्छे से याद कर लो। यू आर सजेस्टेड या order to learn these words by heart. बढ़ेंगे आगे, पुट आउट द लाइट, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, let the light be put. Put एक और मिस्टेक नहीं आउट है, ठीक है। Please enter by this door, पता है आपको प्लीज़ रहे कुछ नहीं करना, यू आर रिक्वेस्टेड टू, और प्लीज़ हटा के बाकी लिख देना enter by the by enter by this door, तो एंटर बाय दिस डोर हो गया। शट ऑल द डोर्स, ये तो असल ऑर्डर लग रहा है। Let all the doors be shut. Advertise the post, let the post be advertise. वैसे ये सलाह भी हो सकता है कि इस पद का प्रचार मतलब विज्ञापन दो, तो उसमें वह भी हो सकता है। बाकी लिखा हुआ है क्लियर रूल में कि आपको जब कन्फ्यूज़न हो तो किसी भी रूल से आप बना सकते हैं, दोनों सही है जहाँ कन्फ्यूज़न हो इस तरह के। इस प्रकार से यहाँ पर समाप्त हो गए। अब उम्मीद है आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी, फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, ध्यान रखें कमेंट के साथ आप क्वेश्चन भी कमेंट करें ताकि मुझे बुक निकाल के उसके क्वेश्चन नंबर को ना ढूंढना पड़े। दूसरी बात, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, चाहे थोड़े देर से ही सही। आ, कारण भी होता है, मैं गवर्नमेंट स्कूल में टीचर हूँ, मेरे दो जगह कोचिंग चलते हैं और दो यूट्यूब चैनल है, तो टाइम का थोड़ा अभाव रहता है, लेकिन रिप्लाई मैं ज़रूर देता हूँ आपके जो भी अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं। आजकल आपके कमेंट्स आ रहे हैं। और हाँ, चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में प्रेस कर दे बेल आइकन को, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।